Hlo Frnds, आज मैं बताने जा रही हूँ chane k dal k halwa, कतली, आप जो भी कह लें। आज मैं बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ आपको बताऊंगी। अगर आप इस तरीके से इसको बनाएंगे तो आपके हलवा कभी भी ना तो कड़े होंगे ना ज़्यादा गीले होंगे। देखिए यहाँ मैंने 650 ग्राम चने की दाल ले ली हूँ। ऐसे चार से चार से पाँच घंटे के लिए पानी में सोक करने के लिए रख दी हूँ। अब उसके बाद क्या की हूँ, चार पाँच घंटे हो गए तो उसको अच्छे से वॉश कर ली हूँ तीन पानी से। फिर उसको अब गैस पे एक बर्तन में रख दी हूँ। अब उसके बाद मैंने फुल फैट मिल्क यहाँ मैंने 650 ग्राम मैंने लिया है। अब इसमें मैं उसको डाल दी हूँ। इसको अब क्या करेंगे, इसको चलाते हुए इसमें अब पकाएंगे। इसको इतना पकाएंगे जितना ये दाल, जब तक ये दाल ये सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए इस तरीके से इसको कभी भी पूरा ढक के ना पकाएं, क्योंकि इसमें दूध है, दूध की वजह से ये बाहर तक उबल कर आ जाएगा। इसीलिए ऐसे इसको चलाते हुए पकाएं। देखिए इस तरीके से इस दूध को पूरा इसमें सुखा लेना है। इसको तब तक इसको चलाते हुए सुखाना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। इसको बस बीच-बीच में चलाते रहें ताकि नीच, नीचे चिपके भी ना और ऊपर से दूध उबल कर बाहर ना आए। और इसको ढकिएगा नहीं। अब देखिए यहाँ मैं जब तक वो पक रहे हैं साथ साथ मैं चलाती रहूँगी। यहाँ मैंने जितना चने की दाल ली हूँ उतना ही मैं यहाँ गुड़ ली हूँ। यहाँ मैंने 650 ग्राम में गुड़ ली हूँ। उसको या तो छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे या तो किसी चीज़ से छोटा-छोटा टुकड़ा कर लेंगे। देखिए यहाँ मैंने कर लिया है। इसको बस ऐसे ही इतना छोटा टुकड़ा कर देंगे। देखिए यहाँ मेरा चना का दाल भी होकर कंप्लीट हो गया है। देखिए बिल्कुल मेरा दूध सूख चुका है, ये दाल भी बिल्कुल परफेक्टली सॉफ्ट हो चुका है। ये देखिए इस तरीके से। इसको बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, अगर ज़्यादा गला लेंगे तो आपको पीसने में दिक्कत आएगी, पीसेंगे नहीं। इसको मैं मिक्सी में पीसूँगी।
ग्राइंडर बिल्कुल इसको कभी भी गर्म इसको डालकर नहीं पीसना है। ये जब हो जाए इसको बिल्कुल ठंडा कर लें दो तीन घंटे के लिए, या फिर पंखे के नीचे, हवा के नीचे छोड़ दें, ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तब इसमें इसको पीसना है। इसमें बिल्कुल ना तो पानी डालना है ना ही दूध डालना है। देखिए इसको बिल्कुल इस तरीके से थोड़ा दरदरा पीसना है, बिल्कुल इसका सॉफ्ट पेस्ट नहीं बनाना है। ये इतना सॉफ्ट हो ही जाता है कि इसमें आपको ना ही दूध की ज़रूरत पड़ेगी ना ही पानी की ज़रूरत पड़ेगी इसको पीसने के लिए। मैं इसी तरीके से सारे दालों को पीस लूँगी। देखिए बिल्कुल दरदरा है, इसी से इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी। देखिए यहाँ मैंने सारा दाल पीस लिया है। अब क्या करूँगी, मैं यहाँ चार छोटी इलायची ली हूँ, तीन लौंग ली हूँ, ये देखिए दो एक इंच का दो दालचीनी का टुकड़ा ली हूँ, एक बड़ी इलायची ली हूँ, दो तेज़पत्ता ली हूँ। अब यहाँ एक मैं पैन लूँगी, उसमें मैं घी डालूँगी। आप घी में बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब आएगा। अगर आप, आप इसको रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं। तेल को ज़्यादा, ये घी को बिल्कुल भी ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हल्के गर्म तेल में इसको लौंग, दालचीनी, बड़ी इलायची, ये दोनों तेज़पात थोड़ा सा इसको इसमें क्रैकल होने देंगे, खुशबू आने देंगे। अब इसको फिर इसमें क्या करेंगे, दाल ऐड कर देंगे। ध्यान रखें घी ज़्यादा गर्म ना हो, बिल्कुल हल्के ही गर्म में। देखिए ये मेरा थोड़ा पैन छोटा है इसलिए मैं इसको दो पैचेस में करके बनाऊंगी। अभी मैं हाफ़ इसमें ऐड कर रही हूँ, फिर मैं इसको कंप्लीट करने के बाद मैं हाफ बाद में ऐड करूँगी, बाद में बनाकर तैयार कर लूँगी। अब इसको धीमे आंच पे, धीमे आंच नहीं, स्टार्टिंग में आप मीडियम आंच रख सकते हैं, लेकिन एक बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आप इसको कंटिन्यू बस ऐसे ही चलाते रहें, वरना ये नीचे लग जाते हैं। ये बनने के बाद बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अगर इसको आप ऐसे लगातार तेज़ फ्लेम पे इसको छोड़ देंगे, नहीं चलाएंगे लगातार, तो क्या होंगे, नीचे जल जाएंगे और इसका टेस्ट बिगड़ जाएगा, कलर भी अच्छा इसका नहीं आएगा। इसको देखिए मीडियम आंच पर कंटिन्यू चला रहे हैं। आप चाहें तो इसको बिल्कुल, अगर आपके पास टाइम है तो लो लो फ्लेम पे छोड़ दीजिए, आप दूसरे काम भी साथ-साथ देख सकती हैं। लेकिन मैं मीडियम आंच पे इसको कंटिन्यू चलाती जा रही हूँ।
इसको तकरीबन पूरे भुनने में आपको 45 मिनट बिल्कुल आराम से लग जाते हैं। बस ऐसे मिक्स करते हुए चलाते जाएं। इसका कलर धीरे धीरे आपको दिखेगा चेंज होता जा रहा है। मैं वहाँ घी कितना, मैं टोटल इसमें 500 ग्राम इसमें घी यूज़ करूँगी। जो उस टाइम मैंने कितना यूज़ किया था, मैंने उसमें 200 ग्राम स्टार्टिंग में यूज़ किया था। फिर बाद में धीरे धीरे करके मैं बीच बीच में ऐड करती जाऊँगी। अभी मैं हाफ़ बना रही हूँ तो इसीलिए एक बार में मैं 250 ग्राम का ही घी यूज़ करूँगी। फिर नेक्स्ट बैच बनाऊँगी तो उसमें 250 ग्राम यूज़ करूँगी। अब एक तरफ क्या करेंगे, पहले बर्तन गरम नहीं करना है, सॉरी मैंने बर्तन पहले चढ़ा दिया था। अब क्या करेंगे, एक बर्तन में उसका चाशनी तैयार कर लेंगे। मैंने एक तरफ धीमी आंच में बिल्कुल चढ़ा दिया है उसको भुनने के लिए, दूसरे तरफ मैं डाल ली हूँ इसका चाशनी बनाने के लिए। तो मैं यहाँ जो 650 ग्राम में गुड़ ली थी, गुड़ भी मैंने यहाँ हाफ प्रोपोर्शन कर दिया है उसका। तो गुड़ ले ली हूँ मैं हाफ, और यहाँ एक ग्लास के जितना मैं पानी यूज़ कर लूँगी। ज़्यादा पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। यहाँ पानी लगभग होगा मेरा 200 मिलीग्राम, 200 मिलीलीटर। बस इस तरीके से हम इसको गैस ऑन करके इसको चलाते रहेंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे। ये पूरा पिघल जाएगा, ये जो भी बड़े टुकड़े हैं। देखिए अभी ये थोड़ा थोड़ा और है, ये भी ऐसे चलाते रहें और इसको पकाते रहें। नहीं चलाएंगे तो नीचे गुड़ लग सकता है। देखिए गुड़ अब थोड़ा क्या इसकी चाशनी थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। मैं आपको दिखाऊंगी कितना गाढ़ा करना है। ये बिल्कुल पानी की तरह नहीं बहना चाहिए। देखिए थोड़ा स्लोली ये बह रहा है, तो बस इतना ही, ये इतना होना चाहिए कि उंगली के बीच में रखें तो ये शहद की तरह फील हो। देखिए बिल्कुल पानी की तरह नहीं है, थोड़ा धीरे धीरे गिर रहा है। इसको इसी कंसिस्टेंसी का रखना है, ज़्यादा इसको गाढ़ा नहीं रखना है, ना ही पतला रखना है। पतला रखेंगे तो आपके कतली शेप में नहीं कटेंगे और गाढ़ा रखेंगे तो आपके ये हलवा जो है वो हार्ड हो जाएगा। देखिए इस तरीके से, देखिए ये आपका चाशनी रेडी हो चुका है। अब इसको एक साइड करके रख लेंगे। देखिए अब फिर से मैं अपने हलवे की तरफ आ गई हूँ। इसको धीमे आंच पे भुनने के लिए मैंने छोड़ दिया था। देखिए इसका धीरे धीरे कलर चेंज होता जा रहा है।
इसको बस आप पेशेंस रख के भूनें। आप जितना पेशेंस रख के इसको धीमे आंच में भूनेंगे, आपका हलवा उतना ही टेस्टी बनेगा। देखिए, मैं जो 50 ग्राम और बचा कर रखी थी उसी में से फिर मैंने एक स्पून फिर बीच में डालकर इसको घी को फिर अच्छे से चला ली हूँ। आप चाहें तो पूरा जितना मैं दाल ली थी 650 ग्राम, आप उतना ही घी ले सकते हैं, लेकिन मैं उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ, उतना ज़्यादा ऑयली पसंद नहीं है हम लोगों को, इसीलिए मैं यहाँ 650 ग्राम दाल ली थी, तो यहाँ मैंने 500 ही ग्राम मैंने घी का यूज़ किया है। बस इस तरीके से अच्छे से चलाते रहें। फिर देखिए मैंने यहाँ एक टेबल स्पून फिर से मैंने घी ऐड कर लिया है। फिर इसको अच्छे से डाल के मिक्स करेंगे। इसका, इसका पहचान भुनने का ये होगा कि आपको बहुत अच्छी सी सौंधी सी खुशबू आने लगेगी, कलर भी पहले से बिल्कुल चेंज हो चुका होगा। यहाँ देखिए मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स ले ली हूँ, आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। अब इसको मैं उसको घी में फ्राई कर लूँगी। बस बीच बीच में इसको मीडियम आंच करके इसको चलाते रहें। तेज़ फ्लेम बिल्कुल ना करें, वरना आपके दाल जल जाएंगे। ये बहुत जल्दी चिपकते हैं। देखिए इसका भुनने का पहचान क्या है, ये बिल्कुल दरदरा सा आपको बिल्कुल दाना अलग-अलग दिखने लगेगा। तो समझिए आपका ये जो दाल है बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुका है भुनकर। कलर भी पहले से काफ़ी चेंज आ चुका है। अब ये मेरा रेडी हो चुका है। तो वो जो चाशनी थी, चाशनी ठंडी हो गई तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप इसको इसमें डालकर अच्छे से मिक्स करते जाएं थोड़ा थोड़ा करके। अभी मैंने आधा डाला है, इसको मिक्स कर लूँगी। फिर इसमें जो भी बचा है उसको डालकर फिर से अच्छे से मिक्स करूँगी और पैन को छूटने तक अच्छे से इसको पकाऊँगी। ये चाशनी डालने के बाद बहुत ही जल्दी इसमें सोक कर लेता है दाल में, तो ये जल्दी ही रेडी हो जाते हैं। बस इस तरीके से आप अच्छे से चलाते रहें। मैंने जो आधा बचा हुआ था मैंने वो भी इसमें ऐड कर लिया है चाशनी को।
देखिए, वो मैंने जो चार इलायची लिया था, उसको अच्छे से कूट ली हूँ। कूट कर इसमें अब मिक्स कर दी हूँ। लास्ट में डालने से इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। मैं फिर से एक टेबल स्पून यहाँ घी ऐड और की हूँ। फिर से इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। देखिए, ये मेरा कैसे पैन छोड़ता जा रहा है। इसका मतलब मेरा हलवा ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसकी कतली आप काट सकते हैं। अब मैं यहाँ देखिए, ड्राई फ्रूट को भी क्या किया है, घी में फ्राई कर ली हूँ। कुछ ड्राई फ्रूट गार्निशिंग के लिए रख ली थी, बाकी मैं इसको क्या की थी, फ्राई करके इसमें मिक्स कर दी। फ्राई करने से क्या होता है, इसमें बीच में बिल्कुल क्रंची सा फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं। मैं सजेस्ट करूँगी किशमिश आप ना डालें, अगर आप इसको ज़्यादा दिन स्टोर करना चाहते हैं दस दिन के लिए वो भी फ्रिज में, तो आप इसमें किशमिश ना ऐड करें, क्योंकि किशमिश में खटा, खट्टापन होता है। तो उससे जो है ना, कोई भी चीज़ आप बनाएंगे तो वो उसके ख़राब होने के चांसेस बहुत जल्दी होते हैं। मैंने यहाँ एक ट्रे पे क्या किया है, घी से ग्रीस को उसको ग्रीस करके रेडी कर लिया। अब मैं यहाँ कतली इसका बनाने के लिए इसमें डाल दूँगी। इसको इसमें डालकर अच्छे से आप सेट कर लीजिए। ये जितने ठंडे भी हो जाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप उसको उस टाइम भी सेट कर सकती हैं, लेकिन अभी कर लीजिए तो ज़्यादा बेहतर, बहुत अच्छे से फिनिशिंग आता है। इसमें जो भी मैं ड्राई फ्रूट रखी थी इसको क्या की हूँ, उसमें डालकर और इसको गार्निशिंग करके फिर से इसको अच्छे से बराबर कर लूँगी किसी बर्तन के हेल्प से। देखिए, ये मैंने छोटा सा बर्तन लिया, उसे अच्छे से बराबर कर ली हूँ। आप अपने कोई पसंद के कोई भी साइज़ में इसको आप कट कर सकती हैं। स्क्वायर काट लीजिए, डायमंड शेप में काट लीजिए, आपकी जैसे पसंद हो। मैं इसको डायमंड शेप में काटूंगी। देखिए कितना स्मूथली ये कट रहा है। बिल्कुल ठंडा होने के बाद भी आपका जितने दिन भी रख लीजिए, दस से बारह दिन बिल्कुल ख़राब नहीं होता है, लेकिन फ्रिज में, क्योंकि मैंने यहाँ इसमें दूध स्टार्टिंग में ऐड किया था। अगर दूध नहीं ऐड करती तो इसको आप और भी ज़्यादा दिन के लिए स्टोर कर सकते थे।
मैं इसमें खोया ऐड नहीं की हूँ, आप चाहे तो इसमें खोया ऐड कर सकते हैं। आप अगर पूरा पानी में इसको बनाते हैं तो आप उसको ज़्यादा दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ डायमंड शेप में इसको कट कर लिया है। अब मैं आपको एक पीस यहाँ निकाल कर दिखाऊंगी कितना अच्छा ये बना है हलवा। देखिए, बिल्कुल आप अगर इस मेथड से बनाएंगे, मेरे इस तरीके को फॉलो करके, तो आपके केक बहुत ही अंदर से जूसी बनेंगे, बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आएंगे। एक बार मेरे इस रेसिपी को प्लीज़ ट्राई करके ज़रूर देखें, आपको भी बहुत पसंद आएगी। प्लीज़ अगर मेरे वीडियो पे नए आए हैं, चैनल पे नए आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना ना भूलें। Thank you, take care, bye bye.